खिर्या सयर ने कुहली से लिया पंगा अब टीम इंडिया में मचेगा कोहराम होने वाला है बड़ा घमासान कप्तान रोहिचर्मा की अगवाई में टीम इंडिया का विजैराथ रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है चब से रोही चर्मा ने टीम इंडिया की कमान समाली है तब से उनकी कप्तानी में भारत लगातार 9 टी-20 मैच जीत चुका है और वो भी तब जब उसके जयालतर बड़े खिलाडी या तो चोट की वज़े से बाहर थे या फिर उन्हें आराम दिया गया था और उनकी जगा चौका मारते हुए पूरी सीरीज में लगातार 3 अर्दश तक ठोके और एक बार भी आउट नहीं हुए इस दोरान आययर ने सीरीज में कुल 204 रन बना दिये लेकिन इतना रन बनाने के बाद लग रहा है कि श्रियस आयर अब फुल कॉन्फिडन से भर गए है और उनका आनते हैं कि भारतिय टीम में नंबर 3 पर हमेशा से विराच कोहली की जगा पर्मनेंट रही है लेकिन अब भारत को लगातार 3 मैच जिताने के बाद कोलगता नाइट राइडर्स के नए कपतान श्रेय सायर ने नंबर 3 पर बल्लेबाजी की इच्छा जताई है जिस स्थान पर सालों से दिगज विराच कोहली पैटिंग करते हैं श्रेय सयर ने अपने बयान में कहा नीजी तोर पर बताना हो तो मेरे लिए सर्व श्रेश जिस्थान तीसरा नंबर है टीट्विंटी फॉर्माइट में नंबर 3 का बल्लेबाजी अपनी पारी की योजना काफी अच् बल्लेबाज हैं जिनका हर फॉर्माइट में 50 से ज्यादा का एवरेज है लेकिन उसके बावजूद विराच का फॉर्म पिछले कुछ समय से उतना अच्छा नहीं चल रहा और अब श्रेय सयर जैसा युगा धाकड उन्हें खुले आम चुनोती दे रहा है और आस्ट्रेलि को आपने अगर अभी तक यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए साथ ही में नोटिफिकेशन की घंटी को भी जरूर बजाएए हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक करना पिलकुल ना भूलिएगा और भारतिय क्रिकेट टीम से जोड़ी हर अपडेट जानने के लिए बने रहिए क्रिकेट सूत्रा के साथ